Rajasthan भर से युवा आकर के एकत्रित होकर के इनकी गूंगी बहरी सरकार को जरा अपने अपमान का बदला लेंगे।
ये विश्वास का न्योता है। आपका सोना कहीं से भी खरीदा गया हो, आपके पुराने सोने का सबसे अच्छा मोल जहां मिले, इस सफर पर हम और आप हर कदम साथ चलेंगे। ये तनिष्क का न्योता है। ये टाटा का भरोसा है।
कांग्रेस की अशोक गहलोत सरकार ने जिस प्रकार से अपने 4.5 साल के कार्यकाल में युवाओं का अपमान किया है, युवाओं को धोखा दिया है और युवाओं के जीवन के साथ खिलवाड़ किया है, ऐसी सरकार के खिलाफ युवाओं ने बिगुल बजा दिया है। और अजमेर में 18 जुलाई को यह महा आक्रोश घेराव प्रदेश स्तरीय अजमेर में होने जा रहा है, जिसके अंदर राजस्थान भर से युवा आकर के एकत्रित होकर के इनकी गूंगी बहरी सरकार को जरा अपने अपमान का बदला लेंगे। और ये सब लोग अपने माध्यमिक शिक्षा बोर्ड पे एकत्रित होंगे और हज़ारों की संख्या में हर ज़िले से, हर मंडल से युवा एकत्रित होंगे और एकत्रित होकर के वहाँ से आरपीएससी की ओर कूच करेंगे और यहाँ कूच करके हम इनका घेराव करेंगे। इस घेराव के लिए जो मेन मुद्दे हैं, पहला मुद्दा पिछले 4.5 साल के अंदर 18 पेपर, जो मैं समझता हूँ सारे भारत में राजस्थान नंबर 1 कीर्तिमान स्थापित गहलोत जी ने किया है पेपर लीक के विषय में। और ये पेपर लीक हुई है इसलिए कि कांग्रेस सरकार वीक है, इसके कारण से लीक, और वीक लीक होने के बाद फिर किसी प्रकार की कोई कार्रवाई नहीं। इवन यहाँ तक कि इनके कांग्रेसी नेता भी इस प्रकार की केवल हवाई बातें करते हैं, लेकिन उस पेपर लीक के कारण इन्होंने नियम भी विधानसभा में बनाया। मैं आपके माध्यम से पूछना चाहता हूँ, क्या एक के भी खिलाफ आज तक इन्होंने कोई ठोस कार्रवाई की क्या? अभी विधानसभा में वो कह रहे हैं कि हम लोग इनको आजीवन कारावास का किस प्रकार का कोई विधेयक लाएंगे। अरे किसी को आज तक आपने कोई सीज नहीं किया, कहीं किसी उसकी प्रॉपर्टी पे हाथ नहीं लगाया, कहीं उसको जेल केवल आपने गिरफ्तार कर रखा है। यानी इस प्रकार का जो पेपर लीक के विषय में जिसे 50 लाख से अधिक युवा इफेक्टेड हैं, उससे परेशान हैं, उनके जीवन के साथ खिलवाड़ किया है। और साथ में इन्होंने घोषणा की थी कि हम रोज़गार देंगे। रोज़गार के विषय में इन्होंने विधानसभा के अंदर 2,75,000 नौकरियों की घोषणा की, लेकिन आज तक उन विज्ञापित पदों में से केवल 50,000 को ही ये नियुक्ति पत्र दे चुके हैं। घोषणा तो करें हमने 1,36,000 को दिया है, लेकिन 50,000 को छोड़ के बाकी जो हैं वो भारतीय जनता पार्टी के समय विज्ञापित और इंटरव्यू वाले थे, जिनको केवल इन्होंने नियुक्ति पत्र दिया। बेरोजगारी भत्ते के लिए भी 27 लाख से अधिक युवा आज इनके एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में वहाँ पे रजिस्टर्ड हैं। केवल ये 2-3 लाख को देख करके और अपनी अच्छी मान ली, जब कहा था कि हमारे युवा को देंगे और संविदा कर्मियों को कहा था कि हम कंफर्म करेंगे, उनके बाद 3 साल के बाद कोई नियम ऐसे बनाए कि किसी भी संविदा कर्मी को उससे कोई लाभ नहीं हो रहा है। इस प्रकार का जो दृश्य उत्पन्न हुआ है, युवा इस सरकार को उखाड़ने के मूड में आ गए हैं। इस महाघेराव से सारे युवा इकट्ठा होकर के 2023 में इस सरकार को पकड़ करके गद्दी से उतार देंगे। अशोक गहलोत अब घर जाओ, तुम जो है ये सरकार तो रिपीट होने की बात करो, लेकिन तुम्हारी सरकार डिलीट होने जा रही है। इस प्रकार का एक आह्वान युवाओं को किया है। मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए सारे युवा वहाँ इकट्ठे होंगे और इकट्ठे होकर के इस महाघेराव में सम्मिलित होकर के एक ऐतिहासिक वह महाघेराव होगा। इसलिए हम अपना रोष व्यक्त करने का युवाओं के प्रति हमारा कमिटमेंट है कि वो हमेशा भारतीय जनता पार्टी युवाओं के हितों में काम करने वाली रही है। तो इस प्रकार के आंदोलन के द्वारा हम उनकी भावनाओं को आगे प्रदर्शित।
आगामी 18 जुलाई को जो पूरे प्रदेश के युवाओं का महाघेराव कार्यक्रम अजमेर में तय हुआ है, और जिस प्रकार से इस भ्रष्ट और निकम्मी सरकार और जो युवाओं के साथ वादा खिलाफी वाली सरकार है, इसके विरोध में प्रदर्शन है। 18 तारीख को लगभग हमने तय किया है कि 25,000 युवा कार्यकर्ताओं के साथ हम हमारा जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड कार्यालय है वहाँ पर एकत्र होंगे। वहाँ पर एक सभा होगी। उस सभा को हमारे माननीय प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी जी और प्रदेश के अन्य पदाधिकारी और साथ ही युवा मोर्चा के हमारे प्रदेश अध्यक्ष अंकित चेची, अन्य वरिष्ठ नेता इसको संबोधित करेंगे। और उसके बाद सभा के बाद हम रैली के रूप में आरपीएससी का घेराव करने वहाँ पर जाएंगे और एक बड़ा घेराव उस दिन 18 तारीख को हम सब ने प्रदेश के युवाओं ने तय किया है। इसके निमित्त हमारी संगठन स्तर पर जो है, जिला स्तर पर, विधानसभा स्तर पर, मंडल स्तर पर और वार्ड स्तर पर पूरी तैयारी के साथ एक अच्छी संख्या में उस दिन युवा जुटे, इसका पूरा प्रयास किया गया। इस कार्यक्रम में माननीय हमारे प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी जी, साथ ही हमारे प्रदेश अध्यक्ष के युवा मोर्चा के अध्यक्ष अंकित चेची जी और कोई वरिष्ठ नेता केंद्र नेतृत्व से भी आने की संभावना है, कोई केंद्रीय मंत्री भी इसमें शिरकत करेंगे और एक बड़ा प्रभावी कार्यक्रम उस दिन होना है।